Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rajasthan GK के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, इससे पहले क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिए थे, आगे के क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, नदियों को आपस में जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने किस नदी को बनास नदी से जोड़ने का निर्णय लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ब्राह्मणी नदी, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला एक तरफ परियोजना है, दूसरी तरफ संबंधित राज्य दिए गए हैं। भाखड़ा नांगल परियोजना है वो किस राज्य में है? तो वो है पंजाब, हरियाणा और Rajasthan में। उसके बाद में बात करें चंबल परियोजना की, तो चंबल परियोजना Rajasthan और मध्य प्रदेश के साथ है, पचास अनुपात पचास में। व्यास परियोजना की बात करें तो व्यास परियोजना है दोस्तों पंजाब, हरियाणा और Rajasthan में। माही बजाज सागर परियोजना Rajasthan और गुजरात के मध्य है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, उदयपुर से संबंधित बांध कौन सा है? तो उदयपुर से संबंधित ये सभी बांध है, मानसीवाकल, गोराना बांध, अकोदड़ा बांध और कसोटिया बांध, तीनों हैं, तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, पिचियाक बांध कहाँ पर स्थित है? तो पिचियाक जोधपुर में है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। चूने से बनी इस नहर की कुल लंबाई एक सौ उनतीस किलोमीटर है, जो 112 किलोमीटर पंजाब में और 17 किलोमीटर Rajasthan में शिवपुर श्री गंगानगर तक है। ये पहला कथन है। दो नंबर कथन है, इस नहर के द्वारा सतलज नदी का पानी Rajasthan में लाने हेतु सतलज नदी घाटी परियोजना पर समझौता हुआ था। तो ये जो कथन है वो देखिए गंग नहर परियोजना के लिए है, जो गंग, गंगानगर में 17 किलोमीटर तक है। यह चूने से बनी हुई नहर है, एक सौ उनतीस किलोमीटर लंबी टोटल लंबाई है, 112 पंजाब में है। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा, गंग नहर परियोजना। अगला क्वेश्चन है, कथन Rajasthan में नहर सिंचाई क्षेत्र में कृषि उत्पादन में उल्लेखनीय सफलता मिली है, कारण है नहर सिंचाई का सबसे सस्ता एवं सुरक्षित स्रोत है। तो इसके आंसर की बात करें तो कथन सही है, परंतु कारण है वो गलत है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला, एक तरफ परियोजना है दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। छापी परियोजना है वो किस जिले में है? तो छापी परियोजना झालावाड़ जिले में है। सोम कमला अंबा की बात करें तो ये डूंगरपुर में है। फिर श्रावण भादो की बात करें तो श्रावण भादो हो जाएगा कोटा में और सोम कागदर हो जाएगा उदयपुर में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध का पानी निम्न में से किस नदी किसे नहीं मिलता है? भाखड़ा नांगल जो बांध है उसका पानी किस राज्य को नहीं मिलता है? तो Rajasthan, हरियाणा और पंजाब को मिलता है, लेकिन दिल्ली को नहीं मिलता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था वह कौन है? तो वह कंवर सेन। सी ऑप्शन इसका सही होगा। जिस जो इंदिरा गांधी नहर योजना है उसके इंजीनियरिंग थे कंवर सेन। अगला जो क्वेश्चन है, माही नदी पर कड़ाना बांध निर्मित किया गया है तो वो गुजरात में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। मारवाड़ का अमृत सरोवर कौन सा है? तो मारवाड़ का अमृत सरोवर है जवाई बांध। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माही परियोजना की समस्त विद्युत प्राप्त होती है तो केवल Rajasthan को। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में सबसे अधिक सिंचाई किन जिलों में होती है? तो सबसे अधिक सिंचाई है वो श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिलों में होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला सूची फर्स्ट में परियोजना है और सूची सेकंड में अवस्थिति है। जो चोली परियोजना है वो है दोस्तों झालावाड़ में, जयसमंद उदयपुर में और उसके बाद में बात करें खोकुंडा परियोजना की भीलवाड़ा, नारायण सागर परियोजना अजमेर में। ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आईजीएनपी क्षेत्र में उत्पन्न सेम की समस्या का उपचार कैसे संभव है? तो सेम की समस्या नहर की मरम्मत और लाइनिंग कराना है, बूंद बूंद सिंचाई फवारा सिंचाई पद्धति का प्रयोग करना, नहर के दोनों ओर वृक्ष उनके बीच सेवन घास लगाया जाना, उपरोक्त सभी जो कथन है जो उपचार है वो सभी संभव है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। राजीव गांधी सिद्ध मुख नहर परियोजना किससे संबंधित है? तो ये वृहद है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष Rajasthan नहर का नाम परिवर्तित कर इंदिरा गांधी नहर परियोजना बनाया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी में नाम चेंज किया था Rajasthan नहर का इंदिरा गांधी नहर परियोजना आईजीएनपी। अगला क्वेश्चन है, गंग नहर कहाँ से निकाली गई है? तो गंग नहर है वो सतलज नदी पर सतलज नदी पर फिरोजपुर से निकाली गई है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, असंगत को हमें पहचानना है, एक तरफ बांध है उनकी स्थापना दिया गया है। तो राणा प्रताप सागर की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में, ये गलत है। जवाहर सागर उन्नीस सौ बहत्तर में और कोटा बैराज की उन्नीस सौ साठ में, गांधी सागर बांध की उन्नीस सौ उनसठ में। तो ये ऑप्शन इसका गलत है। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे, इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर ले, इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर कर ले। Thanks for watching, आपका दिन शुभ हो।